तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं, आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए आपको ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन मैं प्रोवाइड करते रहता हूँ और वीडियो हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। पहला अपडेट प्राइवेट कैंडिडेट्स के लिए ये आ रहा है कि जो जैसे कि साउथ में अभी थर्ड वेव आ चुकी है एंड काफ़ी ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं, ठीक है। स्टूडेंट्स में भी जो कोविड के केसेस इस बार ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, तो इसको देखते हुए जो तमिलनाडु गवर्नमेंट है उन्होंने तमिलनाडु स्टेट बोर्ड के जो class 12th में डिसेबल्ड कैंडिडेट्स थे, कि जो कैंडिडेट जिन्हें डिसेबिलिटीज़ थी, मतलब कुछ फिजिकली हैंडीकैप्ड या फिर आ, कुछ प्रॉब्लम होती है उन स्टूडेंट्स को, तो उनके लिए यहाँ पर जो प्राइवेट कैंडिडेट है उनको प्रमोट कर दिया गया है। और ऑप्शन भी दिया है कि जो स्टूडेंट्स अगर एग्ज़ाम देना भी चाहते हैं डिसेबल्ड कैंडिडेट्स तो वो एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो वहीं लिखा गया है कि cbse को भी इससे लेसन लेना चाहिए एंड cbse को भी इस तरीके से प्राइवेट कैंडिडेट्स का सपोर्ट करके एग्ज़ाम्स को या तो कैंसिल कर देना चाहिए या फिर ऑप्शन रखना चाहिए, जिन्हें एग्ज़ाम देना है वो दे सकते हैं। जैसे कि improvement वाले स्टूडेंट्स जो कि ऐसा चाहते हैं कि एग्ज़ाम हो, बट प्राइवेट कैंडिडेट्स काफ़ी सारे ऐसे हैं कि मैक्सिमम जो नहीं चाहते कि एग्ज़ाम हो, तो cbse भी यहाँ से मतलब लेसन ले सकती है। ऐसे भी यहाँ पर ऑफिशियल ट्वीट्स हो रहे हैं। और जो सेकंड अपडेट आ रहा था, जैसे कि मैंने कहा था class 10th के बारे में मैं बताऊंगा, तो अभी 25 मिनट पहले ही मैम ने ऑफिशियल यहाँ पर बताया है कि जो cbse के जो 10th के स्टूडेंट हैं, 12th का तो चलो cbse ने बोल दिया कि एग्ज़ाम होगा, बट जो 10th के स्टूडेंट है उनके लिए यहाँ पर cbse confirm no decision has so far between been taken on exams for class 10th private students, board is trying to fetch academic data of these students. तो मतलब फ्रेंड्स अगर आपका जो डाटा है वो बोर्ड ले रहा है तो इसका ये भी मतलब हो सकता है कि जो आपको प्रमोट कर दिया जाए, बट अभी तक ऐसा कुछ ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आई है, इसलिए मैं आपको ये नहीं कह सकता कि आपके एग्ज़ाम्स कैंसिल हैं। जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट आएगी तो मैं वो आपके साथ शेयर करूँगा। तो अभी तक ऐसा ही बोला जा रहा है कि जो 10th के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो डाटा है वो cbse फैच कर रहा है। तो ये आप जैसे कि पढ़ भी सकते हैं यहाँ पर। तो ये अपडेट यहाँ पर 10th के जो प्राइवेट कैंडिडेट्स हैं उनके लिए अभी लेटेस्ट अपडेट अब आ रखी है, और जैसे ही ऑफिशियल अनाउंसमेंट आती है वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो फ्रेंड्स अभी तक तो यही था 10th के लिए डिसीजन। और जो 12th के स्टूडेंट्स हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो ऑफिशियल से कंफर्म करके जो आपके ADMITCARD एंड जो DATESHEET वगैरह है वो आपकी फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त में आपको देखने को मिल सकती है। तो वहीं यहाँ पर आप देख सकते हैं more details including date sheet will be released next week, यानी कि जो अगस्त का फर्स्ट वीक होगा उसमें। तो अब improvement वाले स्टूडेंट्स की हम बात करते हैं, तो इसको मैं वापस नहीं बताऊंगा आपको, सीधा जो पॉइंट था जिसमें डाउट आ रहा था वही बताऊंगा। तो जैसे सेकंड पॉइंट में आप देख सकते हैं प्राइवेट patrachar सेकंड चांस compartment कैंडिडेट्स, तो ये एग्ज़ाम देंगे। तो इसमें जैसे सेकंड चांस एंड जो फर्स्ट चांस compartment वाले स्टूडेंट है उनको यहाँ पर अलग अलग मेंशन किया है, हालांकि ये भी प्राइवेट कैंडिडेट्स के अंडर आते हैं। और जो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं प्राइवेट कैंडिडेट लिखा गया है, इसमें जो आपके एडिशनल वाले जो स्टूडेंट्स होते हैं, improvement वाले होते हैं एंड compartment या फिर repeat वाले, ये सारे स्टूडेंट्स इसके अंदर आते हैं। बट cbse ने यहाँ पर सिर्फ प्राइवेट लिखा है, तो इसी के अंदर जो आपके improvement वाले स्टूडेंट्स होते हैं जिन्होंने लास्ट ईयर फॉर्म भरा था सारे सब्जेक्ट में या फिर एक से ज़्यादा सब्जेक्ट में, तो वो सारे स्टूडेंट्स इस प्राइवेट के अंडर आते हैं, ठीक है। तो आपके भी एग्जाम्स यहाँ पर कंडक्ट कराए जाएंगे जितने भी आपके सब्जेक्ट्स हैं उनमें।
और फिर ये जो थर्ड पॉइंट है ये यहाँ पर कॉन्ट्राडिक्टिंग पॉइंट था, इसमें स्टूडेंट्स को यहाँ पर मतलब कि कन्फ्यूजन क्रिएट हो रही थी। यहाँ पर लिखा है students who have registered for 2021 exam for improving their performance is in only one subject, यानी कि ओनली वन सब्जेक्ट ये उन स्टूडेंट्स के लिए है फ्रेंड्स जो कि जो कि इस ईयर पास हुए हैं, ठीक है। तो जो जिनका अभी कल result आया था वो स्टूडेंट अगर एक सब्जेक्ट में अगर उनके मार्क्स ख़राब है तो उनको यहाँ पर मौका दिया जा रहा है कि आप उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में अपना improvement दे सकते हैं, ठीक है। तो ये जो थर्ड पॉइंट है वो यहाँ आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में भी आ जाएगा और मैंने कंफर्म भी कर लिया है। Students who have registered for 2021 examination, जो 2021 के जो एग्जामिनेशन जो जिनका भी result आया है तो उनमें अगर किसी स्टूडेंट को अगर मान लीजिए एक सब्जेक्ट में परफॉर्मेंस अच्छी करनी है तो उसके लिए ये यहाँ वाला जो improvement है ये है, ठीक है। जो पिछले साल वाले स्टूडेंट है तो उनके लिए जो सेकंड पॉइंट में यहाँ पर जो प्राइवेट स्लैश patrachar स्लैश सेकंड compartment वाला डाल रखा है ऑप्शन, तो इसी में आपका जो प्राइवेट जो improvement के स्टूडेंट्स हैं उनके यहाँ पर बात हो गई है, ठीक है। I hope आप सभी के डाउट्स क्लियर हो गए हों। अगर कुछ भी डाउट रहते हैं तो फ्रेंड्स आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं और मैं ऑफिशियल से ज़रूर आपके डाउट्स क्लियर करके बताऊंगा, क्योंकि फ्रेंड्स अभी सिर्फ हम ऑफिशियल से ही पूछ सकते हैं और कोई हमारे लिए मतलब डाउट्स आपके कुछ आते हैं तो वो वहीं से आपके क्लियर हो सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। और फ्रेंड्स कुछ भी ऑफिशियल अपडेट आते हैं तो मैं आपके लिए तुरंत शेयर करते रहूँगा, इसलिए चैनल को subscribe करके बेल आइकन दबा दें। अगर वीडियो हेल्पफुल लगती है तो लाइक ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए इस वीडियो में इतना ही। Take care and bye bye.